दुर्दात विकास दूबे पर सस्पेंस खतम होने का नाम नहीं ले रहा है विक्रू कांट के बाद विकास दूबे के मारे जाने तक हर रोज खुलासों ने पुलिस और प्रशाशन को चौका कर रख दिया है इस पूरे मामले की जाच के लिए न्याया एक आयोग और एसाइटी का गठन हुआ है इन सब के बीच विकास दूबे एक और नाम के बारे में खुलासा हुआ है जिसे सुनकर पुलिस भी हैरान है पुछताच के दौरान पुलिस को ये पता चला कि विकास के ममेरे भाई शेश कि विकास दूबे का दूसरा नाम नहीं पता क्या जलाद है बता दें कि इससे पहले भी विकास दूबे से जुड़े कई आडियो विडियो वाइरल हो चुके हैं विकास दूबे को जब पता लगा कि पुलिस उसके खिलाफ मुकदमा लिख रही है तो उसके सिर पर खून कार हो गया था उसी समय विकास ने कसम खाई थी कि अगर पुलिस आई तो वो किसी को भी जिन्दा नहीं जाने देगा एक एक पुलिस कर्मी को मारने की साजिश उसने पहले ही रच डाली थी मेरे खिलाफ फरजी मुकदमा लिखा जा रहा है कसम से बता रहे हैं इस बार इतन यह विकास दूबे का शिकार करने वालों का हाल होगा जीहां कुछ ऐसा ही विकास दूबे का धंकी भरा यह और यो मंगलवार को वाइरल हो गया इस बात चीत विकास और चौबेपुर ठाने में तनात सिपाहे राजीव चौदरी के बीच दो जुलाई को रात में बात थी तब विकास को पता चल चुका था कि उसके खिलाफ थाने में केस दर्ज हो रहा है रात बारा बच के ग्यारा मिनट पे उसने सिपाही को फोन किया और गाली के लोज करते हुए धम की दी फोन पर विकास ने सिपाही से कहा कि जब तक मार नहीं लूगा घर नहीं लोटूग बता दो जाकर तो सिपाही कहता है कि पहले मुझे बात करने दो तब विकास दुबे कहता है कि बात कर लो वरना रायता अब फैलने वाला है कोई नहीं बचेगा जब फोन पर विकास सिपाही राजीव चौदरी को धमका रहा था तब वजी हुजूरी कर रहा था जी के अला ये सिपाही पहले ही निलंबित किया जा चुका है इसके खिलाफ जाच की जा रही है पुलिस सूतरों के मताबिक इस बादचीत के बाद राजीव ने S.O. विने तिवारी को जानकारी दी थी कि वो चुपी साधे रहा था बहुत बड़े बड़े खुलासे हो रहे हैं विकास से दूबे को लेकर हर दिन कोई ना कोई ओडियो लीक हो रहा है कोई ना कोई विडियो लीक हो रहा है तो देखते हैं आगे और क्या अपडेट मिलती है आगे और क्या पता चलता है और खबरों के लिए आप बने रहे हैं ह